चली आपको सीधा लिए चलते हैं चर्की दादरी चुनाप्रचार अपने चरम पर है और पीम मोदी हरियाना में हैं सीधे रुख करते हैं चर्की दादरी का कि ये दिवाली हमारी बेटियों के नाम होनी चाहिए जो बेटिया लक्ष्मी बनकर हमारे परिवार हमारे समाज हमारे देश को गवरव दे रही हैं उनकी उप्लद्यों का फूजन जरूर होना चाहिए भाई और बेहनों देश की बेटियों की हमारी बेहनों का स्वास स्वाभीमान सुरक्षा और ससक्तिकनन हमारे लिए सरवोच्च प्रात्फिकता रही है स्वच्च भारत अभियान से गर गर और हर स्कूल में सौचालाई मन्ने से बेहनों को सिविदा भी मिली है और उनका सम्मान और स्वाभीमान भी बड़ा है उजवला योजना से बेहनों को दुए से होने वाली बिमारियों से मुक्ति भी मिली है और गैस पर खाना पकाने से समय की भी बच्चत हुई है हर्याणा मैं तो मैं खुद गवा रहा हूँ कि कैसे केरोसिन के लिए लंबी लंबी लाइने लगा करती थी अब उन लाइनों से भी हमारे हर्याणा के लोगों को मुक्ति मिल चुकी है मात्रुत्व काल में सरकार में काम करने वाली कंपनियों में काम करने वाली हमारी माताए बेहने मात्रुत्व काल में अब छे हजार रुपिये की सीधी आर्थिक सायता इन सभी गरीम माताओं के खाते में जमा हो रही है ताकि गरपावस्ता में वो अच्छा खाना खा सके पोशकाहार ले सके होने वाली मा का स्वास्त भी अच्छा रहे और होने वाले संतान का स्वास्त भी अच्छा रहे इसकी चिंता भी सरकार कर रही है समय समय पर स्वास्त की जाश भी हो रही है इतना ही नहीं माता बनने के बाद जब माँ खुश्यों से भरे हुई होती है तो हमारी सरकार ने ताय किया कि जो सरकार में काम कर रही है हमारी माता ये बहने है सिख्षक हो, नर्थ हो, पुलिस में हो, कहीं पर भी हो माँ बनने की खुश्या वो जी भर के अपने बच्चे के साथ बिता सके इसलिए हमने नोकरी में छे महिने तक की तनखा के साथ छुट्टी देने का निरने कर लिया ताकि पहले छे महिने वो मा संतान के साथ जी भर के जिये और संतान का भी सही विकात का काम शुरू हो जाए बाई और बहनों बेटियों के आर्थिक ससर्क्ति करण के लिए स्वरोजगार के लिए भी अभुत्पुर्वक कदम उठाये जा रहे हैं इस बजेट में एक एहम गोसना की गई है सेल्फ हेल्फ गुरूप से जुड़ी बहने स्वास हाई जो हमारी माताई बहने गरीम माताई बहने जो ग्यारा बहने पंदरा बहने इकिस बहने इकटी होती है ऐसी बहने अपने जनदन बैंक खाते से अपनी बचत के अलावा भी पाँच हजार रुपिये अपनी जरूरत के लिए बैंक से उधार ले सकेगी अब किसी साहुकार के पाथ नहीं जाना पड़ेगा उसको अपना गहना गिरिवी नहीं रखना पड़ेगा और घर में भी वो सम्मान के साथ जी सकेगी यह हमने किया है इतना ही नहीं हर सेल भेल गुरूप की एक सदस्य मुद्रा योजना के तहट एक लाख रुपिये का रण भी सीधा बैंक से ले पाएगी भाईयो भहनों ये अपने आप में बहुत बड़ा करांतिकारी कदम हमारी सरकार ने उठाया ऐसे ही अनेक कदम भाजपा सरकार नरंतर उठा रही हैं जिससे राष्ट निर्मान में बेटियों की भुमिका को और विस्तार मिलेगा साथ यों ये पूरा छेत्र तो खेट खलिहान से लेकर खेल और युद्व के मदान तक राष्ट के लिए अपना योगदान दिने वालों का है ये तीनों भी से आपस में जुड़े हुए हैं क्योंकि इन तीनों में दो बाते कॉमन है सामान्य है पहली बात इन तीनों में राष्ट भक्ति कूट कूट करकर के भरी होती है दूसरी बात इन तीनों ही खेत्रों में स्रम शक्ति तब प्याग और तपस्या के संसकार होते हैं भाई और बेनों जब ये दोनों बाते एक साथ आ जाती है तब किसी राष्ट को ताकतवर बनाने से कोई भी नहीं रोप सकता यही कारण है कि हर्याना की देश की इसी शक्ति को ससकता करने का प्रयास किया जा रहा है खेल और खिलाडियों को प्रोचाइज करने के लिए अभुत पूर्व प्रयास हो रहे हैं हमारे युवाओं की फिटनेस के लिए उनको व्यायाम की तरफ प्रोचाइट करने के लिए फिट इंडिया अभियान देश में चल रहा है खेलो इंडिया अभियान से गाओं के स्तर पर छोटे छोटे बालक बालिकाओं की प्रतिभाओं की पहचान की जा रही है उनको प्रोचाइट किया जा रहा है प्रतिभाओं की पहचान से लेकर अलेम्पिक के मैदान तक खिलाडियों को आज सुभी धाई दी जा रही है हमारे खेलों में पारदर्सिता और प्रोचाइट की इस नई रती नीति के हर्याना के मेघावी खिलाडियों को बहुत लाब हो रहा है हमारा प्रयास है कि हमारे उवाद साथी खेलों से जादा से जादा जुड़े और फिर समाज को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे यही कारण है कि बेटी बवित्ता जी जैसे अनेक साथी भाज़पा के साथ जुड़ रहे हैं और आज आपके बीच में पूरे समर्पन के साथ काम करने के लिए तैयार है और मेरे हर्याना के भाईयों बेनों हिंदुस्तान के मेरे भाईयों बेनों आपको खुजी होगी पिछलों दिनों चीन के राश्पति मुझे मिले हम इनफर्मल समिझ के लिए खटे हुए थे बीच-बीच में हलकी फुलकी भी बाते होती थी तो चीन के राश्पति ने मुझे बताया और बड़े गर्व से बताया उन्हों ने कहा कि मैंने दंगल मुवी देखी है और बोले आपकी बेटिया कैसा कमाल करती है ये पूरा मुवी मैं बोले देख के आया हूँ जब मैं चीन के राश्पति से सुन रहा था मुझे बड़ा गर्व होता था मेरे हर्याना के उपर मेरे हर्याना की शक्ति पे गर्व होता था भाई और बेनों खेल के साथ साथ खेत कलिहान के प्रति भी बाजबाद सरकार अबुद्पुर्व प्रयात कर रही है किसान के लिए सिंचाई से लेकर कमाई तक के नएने समाधान तैयार किये जा रहे हैं हर्याना में मनोहरलाल जी और उनकी टीम ने किसानों के लिए पूरी संवेदन सिल्टा के साथ काम किया है मुझे बताया गया है कि यहां की जिन नहरों में बीस पचीस साल से पानी नहीं पहुँच पाया था वहां भी अब पानी पहुचने लगा है साथियों लोग सभाज चुनाव के दोरान हमने कहा था कि सरकार बनते ही हरियाना के हर किसान परिवार के बैंक खाते में सीधी मदद देंगे और मेरे हरियाना के किसान भाईयों बैनों आप विश्वास किजिए हिंदुस्तान के किसानों के हग का पानी हरियाना के किसानों के हग का पानी सत्तर साल तक पाकिस्तान जाता रहा ये मोधी पानी को रोकेगा आपके घर तक लाएगा और मैंने काम शुरू कर दिया है क्योंकि ये पानी पर हक हिंदुस्तान का है इस पानी पर हक हर्याना के किसान का है राजस्तान के किसान का है और इसलिए आपके लिए मोदि लड़ाई भी लड़ रहा है हमने ये भी कहा था कि साट वर्ष की आयू के बाद छोटे किसानों खेद मद्दूरों को पैंशन की सुविदा से जोडेंगे सरकार बनते ही सबसे पहले यही काम सरकार ने किया आज हर्याना के लाखो किसान परिवारों के बैंक खाते में करीब साड़े छे सो करोड रुपी जमा हो चुके है पर बनते ही सबसे जमा हो चुके है